हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि variables क्या होते हैं और सी प्लस प्लस में वेरिएबल का डिक्लेरेशन कैसे करते हैं, उसके लिए क्या नियम है। तो वेरिएबल क्या होते हैं? वेरिएबल मुख्यतः जानकारी जमा करते हैं। एक जगह होती है मेमोरी में जिसको कि हम कुछ नाम दे देते हैं। ये नाम हमारे अपने उपयोग के लिए और कंप्यूटर के उपयोग के लिए होता है। कंप्यूटर को तो कोई भी नाम चलेगा क्योंकि उसे किसी संदर्भ से या किसी चीज़ से मतलब नहीं है। बस हर बार उस वेरिएबल का नाम सही होना चाहिए जो वो उपयोग करना चाह रहा है। लेकिन हमारे लिए कोई भी वेरिएबल का नाम बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर हम रैंडमली कोई भी नाम दे दें एक्स वाई जेड, तो उस समय छोटे प्रोग्राम के लिए तो ये चल जाएगा, पर कई बार बड़े-बड़े जो प्रोग्राम लिखे जाते हैं 200, 400, 1000 लाइन, 10,000 लाइन के, उसमें उस वेरिएबल का नाम बहुत ज़्यादा मायने रखता है क्योंकि कोई दूसरा प्रोग्राम है जो भविष्य में उसे पढ़ता है या उसके बारे में देखता है, उसे भी वो समझ में आना चाहिए। इस प्रकार से वेरिएबल भविष्य में प्रोग्राम को पढ़ने की सुगमता देते हैं और सुविधा देते हैं ताकि उसमें बदलाव किए जा सकें। तो वेरिएबल एक बर्तन की तरह है जिस पर कि कोई नाम लिखा हुआ है और उस बर्तन में कोई सामग्री जमा है। जैसा कि हमने अपने प्रोग्राम पहाड़े वाले में देखा था, जिसमें हमने किसी भी नंबर का पहाड़ा प्रिंट कराने के लिए प्रोग्राम बनाया था, जो मैं यहाँ पर लिंक दे रहा हूँ कार्ड में। उसमें हमने क्या देखा था कि हमारे दो वेरिएबल थे, इंट इंडेक्स था और एक नंबर था। ये दोनों थे। नंबर वो था जिसमें हम जिसका टेबल प्रिंट कराना चाहते हैं वह यूज़र से इनपुट ले रहे थे, और इंडेक्स वह था जो कि बार बार फॉर लूप में चल रहा था और अपनी वैल्यू बदल रहा था वन से लेकर टेन तक। तो चलिए देखते हैं सी प्लस प्लस में वेरिएबल लिखने के कुछ नियम। तो वेरिएबल लिखते समय सी प्लस प्लस में सबसे पहले हम डेटा टाइप लिखते हैं। अब डेटा टाइप क्या हो सकता है, जैसे इंट हो गया, जैसे कैर हो गया, ये हमारे सी प्लस प्लस के बेसिक डेटा टाइप हैं। इनके बारे में विस्तार से मैं किसी और वीडियो में समझाऊंगा। अब इनके आगे हम वेरिएबल का नाम लिखना चाहते हैं, जैसे हम इंट एज लिख सकते हैं। तो एज एक मीनिंगफुल वेरिएबल नेम है जो कोई मतलब रखता है और हमारे संदर्भ के हिसाब से उसमें एज स्टोर होगा, आयु स्टोर होगी। सी प्लस प्लस में variables को डिक्लेयर करने या लिखने के कुछ नियम हैं। अगर आप इन नियमों का पालन नहीं करेंगे तो कंपाइलर एरर देगा और आपका प्रोग्राम सही से नहीं चल पाएगा या कुछ आगे दिक्कतें हो सकती हैं। तो इनको ध्यान से समझिए। पहला नियम है कि variables का जो लेंथ होता है या वेरिएबल कितने दूर तक लिखे जा सकते हैं, वो वन से लेकर टू फिफ्टी फाइव कैरेक्टर्स तक लिखे जा सकते हैं। यानी हम कोई वेरिएबल ए और A B C D E F G से लेकर दो सौ पचपन कैरेक्टर्स तक जो है उसको आगे लिख सकते हैं। दूसरी बात यह है कि वेरिएबल के जितने भी नाम हैं वो हमारे अंडरस्कोर से शुरू हो सकते हैं, इसको अंडरस्कोर कहते हैं, और इसके बाद या तो किसी अल्फ़ाबेट से शुरू होते हैं, जैसे ए बी सी डी हो गया या ए वन हो गया। इस तरह के सारे नाम जो है वेरिएबल एक्सेप्टेबल हैं। तीसरा है कि वेरिएबल के बीच में कोई भी स्पेस या स्पेशल कैरेक्टर नहीं होना चाहिए। उदाहरण के तौर पर सम ऑल ये सही है, पर अगर हम सम स्पेस ऑल लिख दें तो ये गलत माना जाएगा। हम वेरिएबल के बीच में कोई भी स्पेशल कैरेक्टर नहीं डाल सकते, जैसे स्टार, इससे भी गलती हो जाएगी और यह वेरिएबल सही नहीं माना जाएगा डिक्लेरेशन। अगला है कि हम कोई भी वेरिएबल में रिजर्व कीवर्ड्स का इस्तेमाल नहीं कर सकते। अब ये रिजर्व कीवर्ड्स क्या हो सकते हैं, जैसे यह फॉर है, जैसे वाइल है, इस तरह के बहुत सारे वर्ड्स हैं जो कि सी प्लस प्लस में कुछ मीनिंग रखते हैं। अगर हम इन्हें कैरेक्टर के वेरिएबल के नेम में इस्तेमाल करेंगे या वेरिएबल नेम में इस्तेमाल करेंगे तो दिक्कत आएगी, तो हम इन्हें इस्तेमाल नहीं कर सकते। ये सी प्लस प्लस के अपने अंदरूनी इस्तेमाल के लिए कुछ शब्द आरक्षित हैं। सी प्लस प्लस में कैरेक्टर्स केस सेंसिटिव होते हैं। केस सेंसिटिव का मतलब होता है कि हम variables का इस्तेमाल उसी तरह से करेंगे जैसे वो डिक्लेयर किए गए थे। For example integer A M A, तो अगर हम एक दूसरा वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं जिसका नाम ए एम ए है, तो ये दोनों वेरिएबल एक जैसे नहीं माने जाएंगे सी प्लस प्लस के हिसाब से। तो अगर हम integer G U L F declare करते हैं और G U L F declare करते हैं तो ये दोनों गल्फ अलग अलग मान लिए जाएंगे सी प्लस प्लस द्वारा। तो इसमें का बहुत ही ध्यान रखना है कि हमें कैपिटल लेटर या स्मॉल लेटर जिससे भी वेरिएबल का नाम डिक्लेयर किया गया है उसे हूबहू वैसे ही इस्तेमाल करना है अपने पर्पज़ के लिए। तो वेरिएबल लिखने के क्या नियम होते हैं, कैसे लिखते हैं सिंटैक्स, तो ये है कि हम सबसे पहले डेटा टाइप लिखते हैं। डेटा टाइप क्या होते हैं, कितने होते हैं सी प्लस प्लस में और उनका क्या काम है, यह किसी और वीडियो में मैं समझाऊंगा। तो अभी के लिए हम जान लेते हैं कि एक डेटा टाइप लिखते हैं, उसके बाद हम एक वेरिएबल का नाम लिख देते हैं, वेरिएबल का नाम लिख देते हैं। ये हमारा कॉमन तरीका है लिखने का। अगर कई सारे वेरिएबल के नाम होंगे तो हम कॉमा करके भी लिख सकते हैं, या हर बार डेटा टाइप और variable name, data type variable name लिख सकते हैं। एक उदाहरण से ये और स्पष्ट हो जाएगा। जैसे हमें इंटीजर सम लिखना है, तो ये एक एक वेरिएबल बन गया सम, जो कि एक इंटीजर टाइप का है। इसमें कोई भी सम स्टोर हो सकता है, कोई भी जोड़ स्टोर हो सकता है, two three five ten twenty two hundred three hundred minus hundred, तो ये एक इंटीजर टाइप है। अगर हम उसी के अलावा और भी वेरिएबल का नाम देना चाहें, ऐड देना चाहें, सब्ट्रैक्ट देना चाहें, तो हम अपने ज़रूरत के हिसाब से अपनी समझ के अनुसार प्रोग्राम में जो भी उसका काम है वो हम लोग लिख सकते हैं।
वेरिएबल के नाम जो भी हैं वो कंफ्यूजिंग नहीं होने चाहिए, उससे ये न लगे कि इसका क्या प्रयोग है। आपने तो प्रोग्राम लिखा, आपको पता है कि कौन सा वेरिएबल किस काम का है, पर कोई दूसरा व्यक्ति जो उस प्रोग्राम को पढ़ रहा है उसे भी उस वेरिएबल का साफ मतलब समझ में आ जाना चाहिए, ताकि उसे आगे प्रोग्रामिंग में बदलाव करने में या कुछ उसमें नया जोड़ने में दिक्कत ना हो। अब हम कुछ स्वीकार्य या वैलिड वेरिएबल डिक्लेरेशन देखते हैं सी प्लस प्लस में। जैसे इंटीजर अंडरस्कोर ए, ये भी चलेगा, integer A one A two, हम कुछ भी लिख सकते हैं, A two, integer N O M, integer कुछ भी आगे, बट हम ये नहीं लिख सकते integer at the rate T Y, ये गलत मान लिया जाएगा क्योंकि यहाँ एक स्पेशल कैरेक्टर भी है और साथ में ये शब्द के शुरू में भी है। पर हम अगर इंटीजर why you M फिर अंडरस्कोर इस तरह से लिखें तभी ये चलेगा। तो इस तरह से और भी नियम हैं, हम लोग बेसिकली इन्हीं के इर्द गिर्द रहते हैं। और जैसे फॉर एग्जांपल री आइटर हो गया, या जैसे A underscore one two three हो गया, तो ये सारे स्वीकार्य वेरिएबल डिक्लेरेशन के नाम हैं। इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है, बस इतना ही है। दूसरे वीडियोस में हम सी प्लस प्लस के और भी बेसिक्स को देखेंगे और भी मूलभूत चीज़ों को समझेंगे। धन्यवाद।